हे दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं मिंडा कॉर्पोरेशन के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 207.35 की करंट प्राइस चल रही है और आज के दिन में लगभग स्टॉक जो है वन परसेंट ऊपर के लेवल पे कारोबार करता हुआ भी हमें दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले हम इसका स्कोर कार्ड डिस्कस करेंगे, फिर इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड और इसका फोरकास्ट भी देखेंगे और हमें एनालिस्ट सलाह क्या देते हैं बाइंग की, उसके बाद जो है हम इसका टेक्निकल चार्ट का एनालिसिस भी करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो बहुत शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो यहाँ पे एवरेज बता रहा है, वैल्यूएशन इसका हाई है, ग्रोथ जो है लो दिखा रही है, प्रॉफिटेबिलिटी हाई है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एंट्री पॉइंट की बात करेंगे तो स्टॉक जो है ओवर प्राइस्ड है लेकिन ओवरबॉट जोन में नहीं है, तो आप यहाँ से फ्रेश एंट्री का प्लान बना सकते हैं। और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म या फिर स्विंग ट्रेड के लिए एंट्री का प्लान बनाते हैं तो नो रेड फ्लैग देख के ही आपको उसमें एंट्री का प्लान बनाना है। तो चलिए दोस्तों अब हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड। 2019 से 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। कंपनी की ग्रोथ की बात करेंगे 20 से लेकर 22 तक का, तो यहाँ पे देखिए हमें ईयर बाय ईयर जो है काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। अगर हम कंपेयर करते हैं ट्वेंटी को ट्वेंटी के साथ में, तो यहाँ पे रेवेन्यू और प्रॉफिट में काफ़ी अच्छा जो है हमें जंप देखने को मिल रहा है। तो चलिए दोस्तों हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। एट एनालिस्ट जो है हमें यहाँ पे हंड्रेड परसेंट बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी सलाह हम इसको कंसीडर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं इसके टेक्निकल चार्ट पे। ये जो आप चार्ट देख रहे हो हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो हमने नीचे की ओर एक जोन ड्रॉ किया है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे अक्टूबर 2022 में स्टॉक जो है मल्टीपल टाइम मल्टीपल कैंडल्स जो है इसी लेवल पे आने के बाद सपोर्ट लेके हमें ऊपर की ओर यहीं से बाउंस करते हुए दिखाई दे चुके थे। अगेन अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो यहीं पे हमें जो है कल के दिन सपोर्ट लेके ऊपर की ओर अगेन बाउंस होता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर से आप इसमें स्टॉक में फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो राइट टाइम रहेगा हमारे लिए फ्रेश एंट्री का। इसके नीचे का छोटा सा एसएल रख के आप फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। इसके चलते फर्दर स्टॉक में तेजी कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। अगर से यहाँ पे सपोर्ट भी ब्रेक हो जाता है नीचे की ओर तो यहाँ पे हमें स्टॉक में अगेन फर्दर गिरावट कंटिन्यू हो सकती है। तो ऊपर की ओर जो है हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा इसके अंदर टू थाउजेंड, सॉरी, 220 से लेके 223 का। फिर उसके बाद में इसको भी ब्रेकआउट ऊपर की ओर देता है तो हमें 240 का लेवल हमारे लिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन रहेगा। तो दोस्तों अभी हम चलते हैं इसके एंजल वन ऐप में।
दोस्तों हम आ चुके हैं एंजल वन ऐप में। सिंपली यहाँ से वॉच लिस्ट में आ जाना है। वॉच लिस्ट में आने के बाद में सर्च बॉक्स में हमें स्टॉक का नाम सर्च करना है। जैसे हमें minda corp का चाहिए तो हम यहाँ पे minda टाइप कर लेंगे, minda corp यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, इस पर टैप करने के बाद ये हमारे वॉच लिस्ट में सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। अभी अगेन हम इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आप इसकी करंट प्राइस देख सकते हो, चार्ट्स देख सकते हो, स्टॉक की डिटेल्स भी आप यहीं पे देख सकते हो। हमें यहाँ पे बाय पे टच करना है, जस्ट हमें चार्ट पे एनालिसिस किया है तो यहाँ पे देखिए बाय पे टच करने के बाद इंट्राडे और डिलीवरी का ऑप्शन शो करेगा। इंट्राडे यानी कि स्टॉक को अगर आपको same day by same day sell करना है तो आप इंट्राडे में करेंगे। अगर आप स्टॉक को बाय करके होल्ड करना चाहते हैं तो आप डिलीवरी में करेंगे। अब हम यहाँ पे इंट्राडे ही इसको रहने देते हैं। यहाँ पे हमें क्वांटिटी एंटर करनी है। मान लीजिए हमें 200 क्वांटिटी बाय करना है तो यहाँ पे 200 हम एंटर करके रखेंगे। यहाँ पे लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिया है। लिमिट यानी कि स्टॉक को आप अपने मनपसंद प्राइस पे खरीद सकते हो। मान लीजिए आपको 200 पे बाय करना है तो आप यहाँ पे प्राइस में जो है 200 एंटर करके रखेंगे। जब भी स्टॉक की प्राइस वहाँ पे जाएगी आपका ऑर्डर जो एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है? मार्केट रेट यानी कि जो भी स्टॉक की करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाता है। सेम जैसे मैंने आपको बताया इंट्राडे का वैसे ही डिलीवरी का होता है। यहाँ पे देखिए हम बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे हमें टच करना है, फिर उसके बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और ये जो वीडियो बनाई है सिर्फ और सिर्फ educational पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।